है गुड मॉर्णिंग स्टुजेंट्स स्टार्ट करते हैं आज ही क्लास वर्ग और वर्गमूल स्क्वाइर इंड स्क्वाइर रूट पढ़ रहे थे हम लोग और उसी में अपनी स्टेडी स्कों आगे बढ़ाएंगे सबसे पहले सीखेंगे वर्गमूल ग्यात करना और वर्गमूल ग्यात करने कि यहां पर अलग अलग विदियां अब आज गुलन खंडवी थी प्राइम प्रेक्टराइजेशन में और उस पर अधारित प्रस्ण क्या हो सकते वह पढ़ेंगे घटाने की संक्रिया द्वारा भी हम वर्गमूल ग्यात कर सकते हैं यह क्या है इसको भी जानेंगे और फिर अंत में भाग विदी द्वारा वर्गमूल निकालना सीखेंगे और इस पर अधारित प्रस्ण करेंगे सबसे पहले बचों अभाज गुरन झण विद्यी लिखी है तो अभाज गुरन बिदी से केवल हम पूण वर्ग संक्ष्छाओं के वर्गमूल प्राप्त कर सकते हैं इस पर स्थ है सजी संक्या का वह उन्हारा के लिए आपको चिन्म चिन्मोल को ग्यात करते हlor कि यह वर्ग मूल का बच्छों चिन है यह उपर जो चिन है यह वर्ग मूल का है आप से कहा गया कि नौ के नौ का वर्ग मूल गयात कीजिए वह भी अभाज गुरन-खंड विद्धी से तो आपको सिंपली करना गया है कि बस नौ के अभाज गुरन-खंड निकालके देखने तो यहां पर हमने नो के अभाज गौनखन्द के निका ले तो नौ सबसे छोटी अभाति संख्या दो से विभाजीत नहीं होगा अगली 2 दो कह बाद अभाज संख्या तीन है जिससे 9 विभाजीत हो जाएगा तो 3 अर्थात में ृप जो भी अबाज उग्रण खंडाय हैं और जो उनके जोड़े हैं बच्चों उन जोड़ों में से एक संख्याम बाहर निकाल के लिख देते हैं यहां पर अब केवल तीन का ही एक जोड़ा बन रहा है तो उत्तर हो जाएगा तीन बड़ी छोटी संख्या थी आप औरली भी इसक एक्क्राइजिशन मेतड़ और थोड़ी बड़ी संख्या लेते हैं और उसका वर्गमूल निकालते हैं जैसे आप से कहा गया कि तो को याद भी होगा क्योंकि हमने कहा आफ आप से की एक से 20 तक ही संख्याओं कि वर्ग तो अवश्य आद कर लीजिए चलिए 256 निकालते है तो 256 पहली अवाजी संक्या दो से भी वाजित हो जाएगा बच्चों हाँ हो जाएगा क्योंकि इसका इकाई कांक 6 बिटा दो से भाग देंगे 256 को 128 आ जाएगा पुना 128 को फिर से दो से भाग देंगे 64 आ जाएगा पुना 64 को दो से भाग देंगे 32 आएगा फिर दो से भाग सोला फिर दो से भाग दिया आठ आ गया फिर पुना तो यहां पर दो के हमारे पास चार जोड़े बन गए है और प्रतेक जोड़े में से एक अबाज संग्या भार आजाएगी तो अब हम दो गुणे दो गुणे दो और गुणे दो अर्थाद दो दुरी चार दुनिया दुरी सोला सोला दो सोचपन का बच्चो अभाज गुणनखंड विदी से वर्गमूल हो गया इसी प्रकार से आपको ग्रेकार में हम दे दे रहे हैं करें करें हैं है 322 325 का आप वर्गमूल निका लिए यह ज़ली से अगर मानली जी आप से कहा गया कि वह 一ा लिखान वही काम करना है में नि辉ना है 324 आप 56 कठ रहा है o कंई आइक स्थान पर क्योंकि चार ऒरोज से भाग दी कि 한 जा कि शो भी ऐसें नहीं गया है तो फिर दो से भाग दिया है कि प्लिख का थे अब इसका भाग दो से जाएंगा बंट तो आम प्लै इसके का देंगे अगली अबस संक्या 3 से यह विभाजित एक्यासी आठ और एक नौ अंको का यूग नौ आ रहा है जो कि तीन से विभाजित है इसलिए 81 भी 3 से विभाजित होगा पिटा तो तीन से इसको भाग देंगे पुर्ण तीन से विभाजित होगार तो यहां पर हमारे पास 324 का पर्ष़ाज निकालने में जितने भी जोड़े उन जोड़ों में से प्रत्येक में से एक अभाज संख्या भार कर लेते तो एक दो बार आया एक तीन बार आया और एक और तीन बार आ गया तो इनका गुणनफल इंद्रिकु नोदुनी अठारा अर्थात 324 का बच्चों वर्ग मूल हो गया अठारा तो यह तो सिंपली आसान वीदी अभाज गुरनखंड विदी ध्यान किये अभाज गुरनखंड विदी से हम केवल उनी संख्याओं के वर्ग मूल निकाल पाएंगे जो पूल वर्ग घंप आ अगर बढ़ते हैं अब मने इसके आगे लिखाये कि आधारित प्रश्न तो अभाज गुरन खंड विदी पर आधारित प्रश्ण की हैं वो सकते हैं अगर सकते हैं यह और माली जो कोई संख्या आपको दे दी गई और अब इस संख्या में आप यह बदाईये चेक करिए किया संख्या पूरवर्ग है कि नहीं कि अब अभाज बुरन खंड निकाले लिकालें वीस संख्या और फिर देखें नहीं है तो हम कहें देंगे अब यह प्रशन हो गया और दूसरा प्रशन यह आ सकता है कि कि सबसे चोटी संख्या का भाग दें या गोड़ा करें जिससे दी गई संख्या पूर्ण बन जाए यह बड़ा अवश्यक प्रशन है इसको ध्यां से देखिएगा जैसे उधान के लि देखा पहला दो और ली बता दिया था दूसरा माली जी आपने आप से कहा कि यह बताईए कि 9408 में किस कि सबसे चोटी संख्या का भाग देने पर यह पूर्ण वर्ग बन जाएगी तथा भाग फल का वर्ग मूल भी ग्यात करें यह प्रशन आपके सामने आया है पढ़िए ध्यान से इसको कह रहा है कि बताईए कि कि 9408 में किस सबसे चोटी संख्या का भाग दे दें जिससे पूर्ण वर्ग बन जाए और फिर भाग वल का वर्ग मूल भी ग्यात करें तो बस हमें क्या करना होगा इसके अभाज गुलन खंड निकालने होंगे और अभाज गुलन खंडों में जिन अभाज संख्याओं के जोडियरं नहीं बन रहाे हैं अगर वह एक लुटि संख्या जिसका जोडा नहीं बन रहा है तो वह संख्याओं सबसे शोटी संख्य क्या होगी जिसका 9408 भाग देने पर भागफ़ल पूल बन जाएगा और एक सही ridiculously जोड़े नहीं बन हैं तो उन संख्याओं का गुणन फल ही हमारा अवेस्ट तर होगा है तो करते हैं जल्दी से 9408 के अभाज गुणन खंड निकाल रहे हैं तो सबसे पहले दो से भाग देंगे इसका कि लोगा है पिर दो से बाग देंगे कि तो से बाग देंगे कि पुना दो से बाग देंगे फिर दो से भाग चला जाएगा इसका अब देखिए 147 आया अब यह दो से विवाजित नहीं होगा तीन से चेक करते हैं अंकों का जोल निकालते हैं अग्या और अब यह दो जाएंगे अब इसे विवाजित नहीं होगा अब इसे वह वजीत होगा इसाथ है कि साथ से भाग देंगे कि अचली जोड़े बनाना करें सुरूबात करते हैं पहला जोड़ा बन गया दो का एक दो लगत निलरा और बन गे एक बज़म पर घ्एदाव प्रफ में ना होती तो बस उब बन जाती है कि कि सोटी शोरी ने पर या पूर्म बन निकालेंगे तो यहां पर हम लिखेंगे आंसर स्टेट्मेंट भाग कि दी जाने वाली सबसे छोटी संखिया बराबर क्या हो जाएगी बेटा 3 और दूसरा भाग ऊए एक और इस प्रसेमिंए कि जो भाग फल आएगा उसका वर्गमूल भी ग्यार कर्दिजिए पिर इसके कि पहले दो जोड़े से दो बाहर आजाएगा को अगले जोड़े से दो यह और बाहर आ गया और अंत में साथ आ जाएगा तो तो दो दूनी चार दूनी आठ सत्य शपन तो भागफल का वर्गूल बेटा क्या हो जाएगा शपन अब देखिए जरा इसी में दूसरा प्रशन का आता है कि जैसे माली यही सेम प्रशन होता कि 9408 में किस छोटी संख्या का जहां भाग देना लिखा है वहां लिखा होता बस गुणा करने पर किस सबसे चोटी संख्या का गुणा करने पर यह पूर्वर्ग बन जाएगी तो बस हमें पूरा काम यही प्रसीजर बिल्कुल यही था कि हम क्या करते 9408 का वर्ग मूल निकाल निकाल चुके हैं फिर जोड़े बनाते अब देखते कि संख्या का जोड़ा 3 का नहीं बन रहा है तो अगर एक 3 और यहां पर होता तो उसका बीजोड़ा बन जाता और फिर इस अन्ख्या जो भी होती हमारे सामने पूर्वर्ग होती तो अब हम यहां पर 2 की 3 आंसर का गुणा करने पर 9408 पूल वर्ग बन जाएगी अगर हम 9408 में तीन का गुणा कर दें तो यह पूल वर्ग बन जाएगी अब दूसरा भाग जोएग उसको ध्यान से करना है अब कहता साथ ही भाग फल की जगें अब कहता कि वहीं कुल्ण फल का वर्गमूल क्या होगा वर्गमूल अर्थाद दें तौर आ जाएगा ना तो बस हमें करना क्या है कि अब अपने जोड़ों में तीन को भी शामिल कर लेना तो गुनन फल का वर्गमूल गुरून फल का जिस भूटमूल बेटा क्या हो जाएगा 223 में दो बाहर आ गया दो हम तर गुणा चुके होंगे तो एक तो यह तीन भी रहेगा और साथ में जो साथ था वो तो रहेगा ही रहेगा तो आप हम कि इस अब कर लेंगे तो छपड़ने पर तीन गुणा कर लेते हैं तीन चांग अठारा कि आठासी लगे एक तीन बचे पंदरा और एक 168 गुणन फल का बेटा वर्गमूल हो गया तो यहां पर हम लोगों ने वर्ग और वर्गमूल ग्याद करना सीख रहे हैं अभाज गुणन घंड वेदी सीखी है और उस पर आधारित प्रश्णों की संखला में हम तीन प्रकार की सीख चुके है पहला प्रकार का प्रश्ण क् कोई संख्या पूर्वर्ग है की नहीं जैसे यहीं माली जी आता चेक करने के लिए कि जाज कीजिए 9408 पूर्वर्ग है की नहीं इतना ही प्रश्ण होता तो आप 9408 का भाज गुणन घंड निकालते और जोड़े बनाते अब देख आपने की तीन का पूरा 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 कि सबसे चोटी संख्या का भाग देने या गुणा करने पर पूर्वर्ग बन जाएगी ती गई संख्या और फिर भागवल या गुणनफ्रग का वर्ग मूल भी निकाली है इसके बाद एक प्रस्ण और एक दो प्रकार के और प्रस्ण है जो इस वेदी पर आधारी थे उस